सभी दर्शकों का PunjabKesari.com में स्वागत है और मैं हूं आपके साथ खुशबू। आज 2 अगस्त 2024 दिन शुक्रवार है। आज के पंचांग के अनुसार आज विक्रम संवत 2081 के आषाढ़ कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि है जो सायं चार बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद चतुर्दशी तिथि का आरंभ होगा। आज आर्द्रा नक्षत्र है और हर्षण योग है, साथ ही आज वणिज करण है। आज चंद्रमा संपूर्ण दिन और रात्रि मिथुन राशि में गोचर करेंगे। आज मास शिवरात्रि है। बिजनेस संबंधी यात्रा की बात करें तो आज आप पश्चिम या दक्षिण दिशा की यात्रा कर सकते हैं। पंचांग के बाद अब बात करते हैं आज के वास्तु टिप्स की। बहुत से लोग शिकायत करते हैं कि उनके पास धन आता तो है लेकिन रुकता नहीं है। हालांकि इसका एक बड़ा कारण तो ये भी है कि आपके पास पर्याप्त धन नहीं आ रहा है। इसके बावजूद आपको ऐसा लगे कि पर्याप्त धन आ रहा है लेकिन बरकत नहीं हो रही है, तो आपको अपने घर के अग्निकोण का कलर देखना चाहिए। आमतौर पर अग्निकोण में हरा, नीला या पीला कलर होने पर भी यह समस्या आ सकती है। अग्निकोण के रूप में दीवारों पर हमेशा लाल या हल्का गुलाबी कलर होना चाहिए। वास्तु टिप्स के बाद आप लोगों के लिए आज का सुविचार है कि मंजिल पर पहुंचना है तो राह के कांटों से मत घबराना, क्योंकि कांटे ही कदमों की रफ्तार बढ़ा देते हैं। अब बात करते हैं आज के राशिफल की। कौन सी राशि के लोगों के लिए आज का दिन शुभ रहेगा और कौन सी राशि वालों को आज विशेष सावधानी रखने की जरूरत है, चलिए इस पर नजर डालते हैं। मेष राशि वाले लोगों के लिए शारीरिक स्वास्थ्य नरम रहेगा, परंतु मध्याह्न के बाद घर में आनंद और शांति का वातावरण बन जाएगा। कार्य में यश कीर्ति मिलेगी। अशुभ स्थान का चंद्रमा परिवार में तनाव की स्थिति उत्पन्न करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन नवांश में राशिपति की स्थिति सुदृढ़ बनी हुई है। वृषभ राशि वाले लोगों के लिए धार्मिक स्थानों की यात्रा से व्यय की अधिकता रहेगी। अवसरों का सहयोग मिलेगा। आय में वृद्धि होगी। कुटुंब में किसी बुजुर्ग से धन प्राप्ति के योग बन रहे हैं। कुल मिलाकर आज का दिन अच्छा कहा जा सकता है, लेकिन आज आपके बिजनेस में कुछ समस्या रह सकती है। मिथुन राशि वाले लोगों के लिए भोजन और शयन में लापरवाही के कारण स्वास्थ्य का पाया कमजोर रह सकता है। आज किसी भी नए कार्य का प्रारंभ आपको नहीं करना चाहिए। हताशा और गलानी का भाव आपके मन में उत्पन्न होगा। क्रोध पर संयम रखें। हालांकि प्रेम संबंधों में नई बात सामने आने से प्रसन्नता का अनुभव होगा। कर्क राशि वाले लोगों के लिए आज उनके हर कार्य में सफलता मिलेगी, लेकिन वाद विवाद या झगड़ों में उलझने से आपको ही परेशानी हो सकती है। जीवन की अनित्यता का बोध होने से धर्म के प्रति आस्था में वृद्धि होगी। आपकी राशि से दसवां बृहस्पति शुभ कार्यों में खर्च करवा सकता है। सिंह राशि वाले लोगों के लिए शारीरिक और मानसिक आरोग्य अच्छा रहेगा। राशि से चौथा चंद्रमा जल्दी धन कमाने के चक्कर में नुकसान करवा सकता है। शेयर आदि का कार्य करने वाले लोगों को सलाह है कि समय रहते अपने सौदे काट ले और आज ज्यादा प्रॉफिट की आशा ना रखें। कन्या राशि वाले लोगों को आज मन क्रोधित हो सकता है, क्योंकि बहुत प्रयास करने के बावजूद भी सफलता का प्रतिशत कम रहेगा और प्राप्तियां भी कम रहेंगी। गोचर का चंद्रमा आपके पक्ष का नहीं है। शारीरिक और मानसिक रूप से व्यग्रता का अनुभव होगा।
व्यर्थ धन का व्यय होगा। तुला राशि वाले छात्रों को अपेक्षित परिणाम नहीं मिलेंगे। अपने प्रयासों में तेजी लाने से ही कुछ सफलता मिल सकती है। अभी दो दिन यात्रा नहीं करनी चाहिए। स्वास्थ्य का पाया भी कमजोर बना हुआ है। शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ रहेंगे। बिजनेस में ज्यादा जोखिम लेने का दिन नहीं है। वृश्चिक राशि वाले लोगों को कोई कार्य अचानक उनके पक्ष में हो जाए तो कोई आश्चर्य नहीं करना चाहिए। आज का दिन पूर्ण रूप से शुभ फलदायी होगा। व्यवसाय करने वालों के लिए दिन अनुकूल रहेगा। परिजनों से सौहार्द का वातावरण रहेगा। कार्यकुशलता में वृद्धि होगी। धनु राशि वाले लोगों को जीविका कार्य में परेशानियों से निजात मिल सकेगा और परिवार में सामंजस्य बना रहेगा। आपकी मनोवृत्ति से सकारात्मक परिवर्तन आ सकते हैं। गोचर ग्रह आपके लिए शुभ और मंगलकारी हैं, इसलिए सुबह से ही काम में जुट जाएं तो काफी कुछ प्राप्तियां संभावित है। मकर राशि वाले लोग शारीरिक और मानसिक रूप से अपने आप को अस्वस्थ महसूस करेंगे। परिवार में विवाद हो सकता है। मन में उठ रहे संशयों का निवारण आज नहीं तो कल हो पाएगा। व्यापार में नए अनुबंध होंगे। सोचे गए कार्यों के आज पूर्ण होने की संभावना बहुत कम है। क्रोध पर संयम रखें। kumb राशि वाले लोगों के लिए मध्याह्न के बाद का समय अनुकूल रहेगा। इससे काम में तेजी आएगी और लोग आपके साथ जुड़ेंगे। मान सम्मान की प्राप्ति की संभावना भी बनेगी। हालांकि छाती में दर्द या अन्य किसी विकार से व्यग्रता का अनुभव होगा। निरर्थक आर्थिक खर्च से बचने का प्रयास उत्तम है। मीन राशि वाले लोग प्रवास पर्यटन की योजना भी ना बनाएं। समाज में आपकी बात सुनी जाएगी। समय आपके पक्ष का है। वाणी में मधुरता रखने से ज्यादा लाभ में रहेंगे। कारोबार करने वाले लोग कई चुनौतियों का सामना आसानी से करने में सक्षम होंगे। आज के राशिफल में बस इतना ही। अगर आपके मन में आज के राशिफल से जुड़े कोई भी सवाल जवाब है तो कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं और ऐसी ही जानकारी के लिए बने रहें PunjabKesari.com के साथ।